नमस्कार दोस्तों, आज हम मैथिलीशरण गुप्त जी के JivanParichay के बारे में देखेंगे। ये कक्षा बारह के लिए एक JivanParichay है, कवि का है, कवि के रूप में प्रस्तुत हुए हैं कक्षा बारह यूपी बोर्ड में। अगर हम सबसे पहले अंक विभाजन देख लें कि JivanParichay का प्रश्न कहाँ पर पूछा जाता है और कितने अंकों में पूछा जाता है, तो ये चौथा या पांचवा चौथा प्रश्न होता है जिसमें एक कवि और एक लेखक का JivanParichay होता है। पहले लेखक का JivanParichay होता है, पाँच अंकों का होता है, अस्सी शब्दों में लिखना होता है। फिर एक कवि का भी JivanParichay लिखना होता है। चौथे प्रश्न में ख करके होता है, तीन आपके उसमें ऑप्शन होते हैं, तीन में से किसी एक का लिखना होता है, वो भी अस्सी शब्दों में ही लिखना होता है। अगर शब्द विभाजन करें तो हम पचास शब्दों में JivanParichay, दस शब्दों में रचनाएं और बीस से तीस शब्दों में उनकी क्या काव्यगत विशेषताएं हैं इसको हम दिखा सकते हैं। अगर हम JivanParichay और कृतियाँ लिख देंगे तो तीन अंक मिलता है, और यदि उनकी काव्यगत विशेषताएं हम दिखा देते हैं तो दो अंक मिल जाता है। कुल मिलाकर के पाँच अंकों का ये क्वेश्चन होता है। तो सबसे पहले जो पचास शब्दों में हमें JivanParichay लिखना है, उस JivanParichay में हम क्या क्या चीज़ लिख सकते हैं। ध्यान देना है कि बहुत सारी चीज़ें पढ़ने का कोई बहुत ज़्यादा औचित्य है नहीं। पचास शब्द मतलब कि मोटी मोटा पचास शब्द में उनका नाम, पिता का नाम, प्रारंभिक शिक्षा, कुछ ऐसे उन्हें उन्होंने कौन से पुरस्कार पाई, क्या उपाधियाँ उनकी रही हैं, मतलब उपलब्धियाँ रही हैं, ये सब हम गिना सकते हैं पचास शब्दों में। बस बहुत कंक्रीट में हम लिखें, ऐसा नहीं कि 200-300 शब्दों में लिख दें, पूरा निबंध लिख दें हज़ार शब्दों का, तो उसका कोई मतलब नहीं है। पचास शब्दों में एकदम कंक्रीट में टू द पॉइंट चीज़ें लिखें JivanParichay में, और कृतियाँ दस शब्दों में कि उनकी कृतियाँ निम्नलिखित हैं, कुछ चार पांच उनकी कृतियाँ लिख दी हैं बस। काव्यगत विशेषताओं में बीस से तीस शब्द, हेडिंग डाले, दो चार उसमें शब्द उनकी विशेषताएं वो सब लिख दिए पॉइंट टू पॉइंट करके, इतना ही पर्याप्त है। और सारी चीज़ इसमें समझ में आएगी, कोई बहुत ज़्यादा ये कठिन विषय तो है नहीं कि मतलब समझ में नहीं आएगा। तो आराम से सारे तथ्य जो हैं सारा बोर्ड पे लिखा हुआ है, आप चाहें तो अपने कॉपी में भी नोट कर सकते हैं, पॉइंट टू पॉइंट मैं बोलता जाऊंगा, आप वही वीडियो पॉज कर करके नोट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले इनका जन्म अगर हम देखेंगे तो अठारह सौ छियासी में हुआ था, और अगर डिटेल में जाएं तो तीन अगस्त तीन अगस्त अठारह सौ छियासी को इनका जन्म हुआ था मैथिलीशरण गुप्त जी का। कहाँ पर हुआ था? तो उत्तर प्रदेश में एक शहर है बुंदेलखंड इलाके में जिसको बोलते हैं झांसी, झांसी की रानी वाली झांसी। झांसी में एक स्थान है चिरगांव, तो वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। इसको मैप में भी देख लेते हैं कि ये कहाँ पर लोकेट करता है।
चिरगांव को अगर देखना है तो भारत में उत्तर प्रदेश जो राज्य है उसमें झांसी ज़िला, और झांसी ज़िले में भी जब अंदर जाएंगे तो यहाँ सब हम देख सकते हैं छोटा सा गांव है जिसका नाम है चिरगांव। तो यहीं चिरगांव में जन्म हुआ था मैथिलीशरण गुप्त जी का। तो ये चिरगांव है, यहाँ पर देख सकते हैं पुलिस स्टेशन भी है चिरगांव में।
तो इधर ही जन्म हुआ था मैथिलीशरण गुप्त जी का।
इसके बाद इनके पिता का नाम देखें तो वो श्री रामचरण गुप्त है। एक हम इसको लर्न कर सकते हैं और अपने अगर JivanParichay में इसको लिख दें तो समझ लीजिए जान ही आ जाएगी, मज़ा आ जाएगा फिर तो। एक चार छः लाइन की ये छोटी सी कविता है, आप इसको नोट कर सकते हैं और इसको अपने कॉपी में लिख सकते हैं, उत्तर पुस्तिका में लिख सकते हैं परीक्षा में। तो वीडियो पॉज कर करके इसको नोट कर लीजिए, मैं पढ़ दे रहा हूँ। और इससे इनका JivanParichay का कुछ चीज़ें हमें याद भी हो जाएंगी। जैसे झांसी के चिरगांव में, झांसी के चिरगांव में पैदा मैथिली शरण हुए। तो पहली लाइन यहाँ पर, फिर सेकेंड लाइन उसका थोड़ा सा गैप करके इधर लिख दिया, झांसी के चिरगांव में पैदा मैथिली शरण हुए, रामचरण सुत गुप्त सदा से। रामचरण इनके पिता का नाम, सुत मतलब पुत्र और गुप्त मतलब इनका जो उपनाम है। तो रामचरण सुत गुप्त सदा से राम भक्त कविराज हुए। राम भक्त क्यों? क्योंकि इन्होंने साकेत लिखा, रामायण महाभारत से प्रेरित रचनाएं लिखी, तो इसलिए राम भक्त कविराज हुए। पंचवटी की रचना करके साहित्य में यशगान बढ़ाया। 1964 ईस्वी को जिसने स्वर्गलोक को धन्य बनाया। तो ये है, इसको लर्न कर लेंगे और परीक्षा में लिखेंगे। सबसे पहले JivanParichay हेडिंग डाल दिए, फिर उनका जन्म यहाँ पर हुआ था, इस सन में हुआ था, पिता का नाम ये था, उसके नीचे कविता लिख दिए, चार लाइन की यही। तो समझ लीजिए कि पूरा काम ही हो गया फिर तो। और इनके पिताजी को मैथिलीशरण गुप्त ने एक छप्पे करके रचना इन्होंने लिखी, छोटी सी कविता लिखी, उसको अपने पिता को दिखाया। पिताजी ने इनको आशीर्वाद दिया कि बड़ी अच्छे रचनाएं आप कर रहे हैं। इनके पिता खुद हिंदी के प्रेमी थे, साहित्य सृजन करते थे, फेमस कवि हुआ करते थे, तो उनका भी असर इनके पुत्र पर पड़ा और इन्होंने भी रचनाएं करना प्रारंभ कर दी। शुरुआत में इनकी जो रचनाएं हैं वो कलकत्ता से एक पत्रिका प्रकाशित होती थी, वैश्योपचारक करके, वैश्योपकारक, वैश्योपकारक। अगर इसका संधि विच्छेद करें तो वैश्य धन उपकारक, यानी वैश्यों का उपकार करने वाली, इस नाम की एक पत्रिका हुआ करती थी जो कि कलकत्ता से प्रकाशित होती थी। तो इनकी प्रारंभिक रचनाएं उसी में ही छपती थीं।
लेकिन बाद में इनकी रचनाएं जब ये महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आए तो अठारह सौ निन्यानवे से अठारह सौ निन्यानवे से इनकी जो रचनाएं हैं वो सरस्वती पत्रिका में भी प्रकाशित होने लगी, जो कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा प्रकाशित की जाती थी पत्रिका को। तो उनसे भी बड़े ये प्रभावित हुए थे और आज़ादी की लड़ाई में भी ये सक्रिय रहते थे। जब भी मौका पड़ता था तो ये स्वतंत्रता संग्राम में सहभागिता निभाते थे। महात्मा गांधी जी से ये विशेष रूप से प्रभावित थे। महात्मा गांधी जी इनको ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है राष्ट्रकवि, राष्ट्रकवि की उपाधि गांधी जी ने उनको दी थी। तो राष्ट्रकवि किसे कहा जाता है? तो राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त को कहा जाता है। हालांकि दिनकर जी ने भी राष्ट्र राष्ट्र प्रेम से संबंधित बहुत सारी रचनाएं लिखी हैं और भी लोग हैं, लेकिन राष्ट्रकवि की संज्ञा मैथिलीशरण गुप्त को दी जाती है। महात्मा गांधी जी ने ये दिया था, उपाधि दिया था, इनको सम्मान दिया था। और इनकी प्रारंभिक शिक्षा वो गांव से हुई थी और शुरू में इनका पढ़ाई में जब मन नहीं लगा तो घर पे ही ये चले आए। तो इनके पिताजी ने घर पे ही इनको पढ़वाया। हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश लैंग्वेज की पढ़ाई इन्होंने घर से ही की। और जब ये लिटरेचर में बहुत आगे बढ़ने लगे तो इनके सम्मान में डीलिट की उपाधि इनको प्रदान किया गया और दो विश्वविद्यालयों ने, आगरा और इलाहाबाद, दोनों विश्वविद्यालयों ने इनको डीलिट की उपाधि प्रदान की। इनका साहित्य सृजन में अच्छा योगदान देने के कारण उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। पद्म पुरस्कार तीन होते हैं, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री। तो पद्म भूषण इनको मिला था। और ये राज्यसभा के दो बार सदस्य भी मनो निर्वाचित हुए थे, एक तरीके से कह लें तो दो बार राज्यसभा के दो बार ये सदस्य बने थे, एमपी बने थे। भारत की संसद के दो सदन हैं, लोकसभा, राज्यसभा। तो जो उच्च सदन है राज्यसभा, उसमें ये दो बार गए थे, यानी कि दस सालों तक ये काम किए, बारह सालों तक, क्योंकि छः सालों का होता है कार्यकाल राज्यसभा में, छः सालों का होता है, तो बारह सालों तक ये सांसद भी रहे। और इनकी एक प्रसिद्ध रचना साकेत, साकेत में इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक दिया गया। हिंदी सम्मेलन करके एक सम्मेलन होता है, उसमें ये पारितोषिक दिया जाता है, मंगला प्रसाद पारितोषिक। तो साकेत रचना पर इनको ये पुरस्कार दिया गया था। और इनकी जो मृत्यु है वो डेट एग्जैक्टली दो जगह मैंने देखा, दोनों में अलग अलग था, कहीं दिसंबर देता है, कहीं सितंबर देता है। तो परीक्षाओं में कन्फ्यूज़न वाला न लिखने से अच्छा है कि उन्नीस सौ चौंसठ केवल लिख दें कि उन्नीस सौ चौंसठ में इनकी मृत्यु हुई थी।
इसके बाद अब ये जो है पचास शब्दों में इसको हम लिख सकते हैं। पचास शब्दों में क्या क्या एक बार फिर से रिकॉल कर लें। इनका जन्म तीन अगस्त अठारह सौ छियासी में हुआ था, झांसी के चिरगांव में हुआ था, उत्तर प्रदेश में। महात्मा गांधी ने इनको राष्ट्रकवि की संज्ञा दी थी। इलाहाबाद और आगरा विश्वविद्यालय ने इनको डीलिट की मानद उपाधि से अलंकृत किया या दिया उनको। उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण से नवाजा। राज्यसभा के दो बार ये सदस्य मनोनीत हुए या निर्वाचित हुए, जैसे भी। अठारह सौ निन्यानवे में इनकी रचनाएं जो हैं सरस्वती नाम की पत्रिका में भी प्रकाशित होने लगी, जो कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी निकालते थे। और मंगला प्रसाद पारितोषिक इनको साकेत वाली रचना पर मिला। इनकी मृत्यु जो है उन्नीस सौ चौंसठ में हो गई। और इस चार लाइन की कविता को इसको लिख देंगे तो ये पचास शब्दों में हो जाएगा, पचास से साठ शब्दों में। रचनाएं, इनकी रचनाएं दो तरीके से बांटते हैं जो उनकी काव्य रचना है, एक मौलिक काव्य, एक अनूदित काव्य। इसमें तीन चार हम रचनाएं याद कर लें, उसको उसमें लिख दें, पर्याप्त रहेगा। भारत भारती जो है ये उन्नीस सौ बारह में इन्होंने लिखी थी भारत भारती को। इसके बाद जयद्रथ वध, पंचवटी बहुत फेमस है, साकेत, यशोधरा, द्वापर। अनूदित काव्य में प्लासी का युद्ध, इनकी ये रचना है प्लासी का युद्ध। और प्लासी का युद्ध आपको पता होगा कि सन सत्रह सौ सत्तावन में तेईस जून तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के मैदान में लड़ा गया था, मुर्शिदा मुर्शिदाबाद से कुछ मील दूर यह स्थान है। तो प्लासी का युद्ध इनकी एक रचना है। उमर खय्याम की रुबाइयाँ ये हैं। उमर खय्याम ये वर्तमान के ईरान में एक प्रसिद्ध गणितज्ञ हुआ करते थे। इन्होंने बहुत सारे सूत्र दिए हैं एल्जेब्रिक इक्वेशन से संबंधित, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए प्लस बी का होल क्यूब, इस टाइप से। एक है अभिज्ञान शाकुंतलम। हालांकि अभिज्ञान शाकुंतलम आपको पता होगा कि एक महाकवि कालिदास की रचना है ये, उनकी सात रचनाएं हैं मुख्य रूप से। तो अभिज्ञान शाकुंतलम भी उसमें से एक है, लेकिन इन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम नाम से भी कृति की है। एक इनकी रचना है पृथ्वी पुत्र, पृथ्वी पुत्र। और पृथ्वी पुत्र हमारे कक्षा बारह के पहला ही जो चैप्टर है, राष्ट्र का स्वरूप नाम का जो पाठ है, वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने लिखा है। तो वासुदेव शरण अग्रवाल ने भी पृथ्वी पुत्र नाम की रचना की है, लेकिन मैथिलीशरण गुप्त ने भी इसी नाम से रचना की है। इनकी तीन मुख्य नाटक देख लें, एक है तिलोत्तमा, चंद्रहास, अनघ, ये तीन इनकी रचनाएं हैं। अब काव्यगत विशेषताएं क्या हैं उसको पॉइंट टू पॉइंट देख लें, बीस से तीस शब्दों में लिख लेंगे तो पर्याप्त रहेगा। इनकी रचनाएं गीति काव्य में है, गीति शैली में है, यानी पढ़ने में लयात्मकता आती है, गायात्मकता आती है, संगीतात्मकता का बोध होता है।
इनकी बहुत सारी रचनाओं में राष्ट्र प्रेम हमें दिखाई देता है। जैसे कि अगर हम बात करें प्लासी का युद्ध ले लें तो इन सब में हमें राष्ट्र का प्रेम दिखाई देता है, ये सब चीज़ें। इसके अलावा ये नारी शक्ति कह लें, नारी से संबंधित रचनाएं किए हैं। जैसे कि अगर हम इसमें सा, आ, साकेत देख लें, साकेत भी नारी से ही संबंधित हैं। यशोधरा, हमारे जो पाठ है कैकेयी की अंत अनुताप, तो वो भी नारी से ही संबंधित हैं। इनकी जो रचनाएं हैं वो अतीत के जो कैरेक्टर्स हैं, चरित्र हैं, पात्र हैं, उनको उठा करके इन्होंने किया है। जैसे कि कैकेयी, तो वो रामायण से उठा लिए, महाभारत से कुछ उठा लिए, राम को ले लिए या बुद्ध को ले लिए, तो जो ऐतिहासिक या पौराणिक पात्र हैं उनसे इन्होंने रचनाएं की हैं। तो ये जो तीन पॉइंट है, गीत काव्य, राष्ट्र प्रेम और अतीत से कुछ शब्दों को उठाना या कुछ पात्रों को उठाना, तो ये इनके काव्यगत विशेषताओं का एक पक्ष है जिसको हम बोल सकते हैं भाव पक्ष। ये तीनों पॉइंट हम भाव पक्ष हेडिंग बना करके लिख सकते हैं। और ये कुछ पॉइंट हैं जिसको हम कला पक्ष हेडिंग बना करके लिख सकते हैं। कला पक्ष में क्या कि इन्होंने खड़ी बोली में रचनाएं की हैं जिसमें तत्समी शब्दों का इन्होंने भरपूर मात्रा में प्रयोग किया है। रस में मुख्य रूप से श्रृंगार रस, कहीं कहीं रौद्र रस, वीर रस, इनका भी प्रयोग हुआ है, लेकिन मुख्यतः श्रृंगार रस का प्रयोग हुआ है। इन्होंने छंद में बहुत सारे छंदों में भी रचनाएं की हैं, उसमें से मुख्य रूप से तुकांत, अतुकांत दोनों तरीके से इन्होंने रचनाएं की हैं। अलंकार में कई सारे अलंकार जैसे उपमा, अनुप्रास, श्लेष, यमक, इन सभी अलंकारों का प्रयोग किया है अपनी रचनाओं में। तो एक काव्यगत विशेषताएं हैं। तो इतना अगर लिख देंगे अस्सी से नब्बे सौ शब्दों में तो पर्याप्त रहेगा। तो मैथिलीशरण गुप्त जी के JivanParichay के बारे में इतना है, और कुछ अभी JivanParichay बाकी हैं, वो सब प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए। और यदि कुछ कन्फ्यूज़न हो यूपी बोर्ड में हिंदी विषय से संबंधित या नागरिक शास्त्र, समाजशास्त्र, तो उसको आप कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं। पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।